नमस्कार दोस्तों, RAJESH AYURVEDIC TIPS चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, औषधियों की जानकारी देना, पेड़ पौधों की जानकारी देना मेरे चैनल का उद्देश्य है दोस्तों, और औषधियों की जानकारी जन जन तक पहुंचाना, पेड़ पौधों की जानकारी सभी देशवासियों तक पहुंचाना ही मेरा पहला उद्देश्य है दोस्तों। और इसी उद्देश्य को पूरा करने के लिए मैं नए नए वीडियो लेकर आपके लिए आता रहता हूँ। पेड़ पौधों, जड़ी बूटियों की जानकारी आपसे शेयर करता रहता हूँ। दोस्तों, इसी कड़ी में आज मैं एक बहुत ही दमदार औषधि लेकर आया हूँ, जिसको हम सब लोग जानते हैं। वो एक इतनी चमत्कारी औषधि है दोस्तों, उसकी जानकारी मैं आपसे शेयर करने जा रहा हूँ, जैसा कि आप इस वीडियो में देख रहे हैं। दोस्तों, ये शीशम का पेड़ है और शीशम के बारे में ही आज मैं आपको बहुत ही अच्छी जानकारी देने जा रहा हूँ। इसके बहुत तरह के औषधि प्रयोग होते हैं, लेकिन लोगों को पता नहीं है। इसी जानकारी को मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ। दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिए, अंत तक देखिए और दूस-, दूसरे भी दोस्तों मित्रों को ये वीडियो शेयर कर दीजिए, ताकि ये जो जानकारी मैं आपको दे रहा हूँ वो उनको भी पता चले। दोस्तों, क्यों चूँकि शीशम जो है वो ठंडे प्रकृति का होता है, इसलिए दोस्तों जिन दोस्तों मित्रों को कफ की समस्या रहती है, जिन्हें सर्दी जुकाम जल-, ज़्यादा जल्दी जल्दी हो जाता है, ऐसे व्यक्ति शीशम का प्रयोग ना करें। दोस्तों, शीशम एक ठंडा पेड़ माना जाता है। इसकी पत्तियों की जो तासीर है वो ठंडी है। यदि किसी भी कारण से आँखों में जलन हो रही हो या आँखें दुख रही हों या आँखों में लालिमा आ गई हो दोस्तों, तब आप इन शीशम की पत्तियों को पीसकर आँखों में आप पुलटिस बनाकर बांध लीजिए रात में सोते समय, तो इससे आँखों की लालिमा जो है वो ठीक हो जाती है। यदि दोस्तों आँखों की कंजक्टिवाइटिस जैसी समस्या है, आँखें लाल हो गई हैं, दुख रही हैं, आँखें खोलने में दिक्कत है, चश्मा लगाना पड़ता है दोस्तों, तब आप इन पत्तियों का रस निकालकर बराबर मात्रा में उसमें शहद मिला लीजिए और एक से दो दो बूंद आंखों में टपकाइए, इससे आंखों की लालिमा ठीक हो जाती है दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों शीशम का प्रयोग जो है गर्मियों में हमारे शरीर में बहुत सारी खुजली और दाग दाग धब्बे जैसे ये चकत्ते जैसे हो जाते हैं और शरीर में अजीब सी जलन होती है, ऐसी समस्या में भी आप शीशम की जो फलियां होती हैं उनमें जो बीज होते हैं उनसे एक तेल निकाला जाता है जो कि मार्केट में मिलता है दोस्तों, वहाँ से आप ख़रीद कर ले आइए और उस तेल को शरीर में लगाने से बहुत अच्छा ठंडक मिलती है दोस्तों, और वो जो जलन होती है वो ठीक हो जाती है और शरीर में ठंडा ठंडा ताज़ा ताज़ा महसूस होता है। दोस्तों, शीशम की पत्तियों के बहुत सारे प्रयोग हैं। इसका एक प्रयोग आप कर सकते हैं दोस्तों, यदि आपके शरीर में किसी भी प्रकार का घाव है, फोड़ा है, फुंसी है, तो तब दोस्तों इन पत्तियों को पीस कर या इनकी पत्तियों का रस निकाल कर आप उसमें लगाएंगे तो दोस्तों इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी है और वाउंड हीलिंग नेचर की होने की वजह से दोस्तों ये पत्तियां जो हैं उस घाव को भरने में बहुत ही सहायक होती हैं दोस्तों। दोस्तों शीशम की पत्तियों के कौन-कौन से फ़ायदे हैं आपको बारी-बारी से बताता जा रहा हूं, आप वीडियो पर बने रहिए।
दोस्तों, यदि शरीर में बहुत ज़्यादा गर्मी है, हर समय आपको कूलर, आप पंखे के नीचे ही बैठते हैं, आप बहुत ही परेशान रहते हैं, बहुत सारा पसीना निकलता रहता है, गर्मी से आप बहुत ज़्यादा तंग आ चुके हैं, बहुत ज़्यादा परेशान हैं, तब आप शीशम की इन पत्तियों का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों, यदि किसी भी प्रकार का धातु क्षीणता है पुरुषों में, या उनको जो मतलब यौन जनित किसी भी प्रकार का कोई रोग है, या किसी भी तरह का शुक्रमेह जैसी कोई समस्या है, ऐसी इन समस्याओं में दोस्तों आप इन शीशम की पत्तियों का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, इन पत्तियों को करना क्या है, इन पत्तियों को आप जो है 10-12 पत्तियों का काढ़ा बनाकर पी सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों, आप यदि गर्मी से बहुत ज़्यादा परेशान हैं, तब आप इन 10-12 पत्तियों को पीस लीजिए सिलबट्टे में और उसमें धागे वाली थोड़ी सी मिश्री मिला लीजिए और एक गिलास पानी में ऐड कर लीजिए उसको और उसको शरबत जैसा बनाकर पीजिए दोस्तों। उससे क्या होगा, आपकी जो शरीर की जलन है, जो बहुत ज़्यादा गर्मी है आपके शरीर की, उसमें ये राहत देगा, उसमें ये आपकी बहुत मदद करेगा और गर्मी आपको कम लगेगी दोस्तों और आपको ठंडा ठंडा महसूस होगा दोस्तों। इस तरह से ये गर्मी के लिए बहुत ही अच्छी होती हैं। और इसके अलावा ये प्रयोग जो है हमारी जो माताएं बहनें हैं उनके लिए भी फ़ायदेमंद है। यदि उनको माहवारी के समय में बहुत ज़्यादा मतलब रक्त स्राव होता है और ल्यूकेरिया जैसी ये समस्या है या या श्वेत प्रदर की समस्या है, इन सभी समस्याओं में यही प्रयोग करके आप इस अपने आप को ठीक कर सकते हैं। दोस्तों, शीशम के बहुत सारे अनगिनत फ़ायदे हैं, अनगिनत इसके प्रयोग हैं। दोस्तों, बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा अगर सारी जानकारी देंगे, इसलिए आप बाकी की जानकारी मैं अगली वीडियो में दूंगा आपको। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और पसंद आए तो अपने दोस्तों मित्रों को ज़रूर शेयर कर दीजिए ताकि शीशम की जानकारी और दूसरे लोगों को भी हो। मिलते हैं ऐसे ही किसी अन्य पौधे के साथ, फिर जानकारी शेयर करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।